Hello everyone, welcome to SuccessWithRai Academy. 10 सितंबर 2022 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ है कि तीन दिनों में होगी चीनी सैनिकों की वापसी और ये डेट निर्धारित की गई है 12 सितंबर 2022। अभी तक जो भी जितनी दौर की वार्ताएं हुई थी, यानी कि पंद्रहवीं दौर की वार्ता में भी कोई नतीजा नहीं निकला था, तब इसे सोलहवीं वार्ता के लिए आगे बढ़ा दिया गया था। लेकिन अब जब सोलहवीं वार्ता हुई तो इसमें दोनों देशों ने सहमति जताई है कि गलवान घाटी और हॉट स्प्रिंग दोनों ही जगह से जो एक दूसरे देश के सैनिक हैं वो अपने अपने सीमा से दूर हटेंगे। और इसमें जो कुछ और भी समझौते हुए हैं कि मनमाने तरीके से जो भी कार्रवाई की जाती है उस पर भी पूरी तरीके से रोक लगाई जाएगी और एलएसी पर फिर से यथास्थिति बहाल की जाएगी मई 2020 के पहले वाली। जो भी विवाद हुआ था वो मई 2020 में हुआ था, जब चीनी सैनिक हॉट स्प्रिंग और गलवान घाटी की तरफ आ गए थे। उसके बाद भारत की सेना ने उन्हें खदेड़ा था, उसमें हाथापाई हुई थी और उसमें भारत के भी सैनिक शहीद हुए थे और चीन के भी सैनिक मारे गए थे। इसमें सुनिश्चित किया गया है विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची द्वारा कि 17 जुलाई 2022 को जो चुसुल मोल्डो में दोनों देशों के सैन्य कमांडरों के बीच हुई सोलहवें दौर की वार्ता के बाद एक दूसरे से लगातार संपर्क रखा गया। इसमें एलएसी को लेकर जिन मुद्दों पर भी सहमति बनी थी उसकी प्रगति की समीक्षा की गई। नतीजा यह रहा कि दोनों पक्ष गोगरा और हॉट स्प्रिंग इलाके यानी कि पीपी फिफ्टीन से सैनिकों की पूरी तरीके से वापसी सुनिश्चित करेंगे। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। पूजा स्थल कानून पर केंद्र सरकार से दो सप्ताह में मांगा गया है जवाब। देखिए, सुप्रीम कोर्ट पूजा स्थल विशेष कानून उन्नीस सौ इक्यानवे की वैधानिकता परखेगा। सुप्रीम कोर्ट की तीन न्यायाधीशों की पीठ 11 अक्टूबर को मामले की सुनवाई करेगी। कोर्ट ने केंद्र से दो सप्ताह में कानून को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर जवाब दाखिल करने को कहा है। हालांकि वाराणसी में ज्ञानवापी मस्जिद से संबंधित केस की सुनवाई पर कोई असर नहीं पड़ेगा। वाराणसी व मथुरा की अदालतों में लंबित सुनवाई चलती रहेगी। शीर्ष कोर्ट ने मौखिक रूप से कहा है कि वह दूसरी अदालतों को सुनवाई से नहीं रोक रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने विभिन्न याचिकाएं लंबित हैं जिसमें पूजा स्थल कानून की वैधानिकता को चुनौती दी गई है। यह कानून कहता है कि पूजा स्थलों की जो स्थिति 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को थी वही रहेगी। हालांकि इस कानून की परिधि से अयोध्या की राम जन्मभूमि को अलग रखा गया है। याचिकाओं में कानून के विभिन्न प्रावधानों को रद्द करने की भी मांग करते हुए कहा गया है कि यह भेदभावपूर्ण है और पूजा अर्चना व धार्मिक स्थलों के प्रबंधन के मौलिक अधिकारों का हनन करता है। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं।
चलिए नेक्स्ट न्यूज है, ऑनलाइन डिग्री भी होगी परंपरागत डिग्री के बराबर। ऑनलाइन डिग्री और डिस्टेंस लर्निंग डिग्री के लिए दाखिला लेने के इच्छुक लोगों के लिए खुशखबरी है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का कहना है कि अब मान्यता प्राप्त संस्थानों से हासिल की गई डिस्टेंस लर्निंग और ऑनलाइन पाठ्यक्रमों को की डिग्री को भी परंपरागत डिग्रियों के समकक्ष ही माना जाएगा। यूजीसी के सचिव रजनीश जैन ने शुक्रवार को बताया कि परंपरागत तरीके से विश्वविद्यालयों व कॉलेजों से मिलने वाली स्नातक और परास्नातक डिग्रियों की तरह वर्ष 2014 की यूजीसी की अधिसूचना के तहत ओपन और डिस्टेंस लर्निंग से जुड़े विश्वविद्यालयों की स्नातक और परंपरागत डिग्रियों को भी मान्यता मिलेगी। इसके अलावा उच्च शिक्षण संस्थानों के ऑनलाइन पाठ्यक्रमों को भी उतना ही महत्व मिलेगा। उन्हें भी परंपरागत तरीके से परास्नातक डिप्लोमा कोर्स व पत्राचार से होने वाले कोर्सों जितनी ही महत्ता मिलेगी। बताया जाता है कि ऑनलाइन या डिस्टेंस लर्निंग कोर्सों में कुल भारतीय छात्रों के 25% छात्र पंजीकृत होते हैं। इनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नौकरी करते हैं, करते हुए यह पढ़ाई कर रहे होते हैं। यह फैसला यूजीसी के नियम के नियम 22 के तहत लिया गया है। चलिए नेक्स्ट न्यूज है, उत्तर प्रदेश में भी होगा नीति आयोग का गठन। उत्तर प्रदेश को एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के उद्देश्य से राज्य सरकार केंद्र के नीति आयोग की तर्ज पर उत्तर प्रदेश के लिए नीति आयोग का गठन करने की तैयारी में जुटा है। इस सिलसिले में प्रारंभिक बैठक हो चुकी है और प्रस्तावित राज्य नीति आयोग का खाका खींचा जा चुका है। जल्द ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के सामने इस बारे में प्रस्तुतिकरण किया जाएगा। मुख्यमंत्री की मंजूरी के बाद इस प्रस्ताव पर कैबिनेट की मुहर लगाई जाएगी। यह संस्था नीति आयोग की तरह राज्य के समग्र विकास के लिए थिंक टैंक की भूमिका निभाएगी और विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े नीतिगत विषयों पर सरकार को सुझाव देगी। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। निजी कंपनियों को हाई स्पीड रेल पहिया बनाने का न्योता। ट्रेनों के हाई स्पीड पहियों के आयातक रहे भारत ने अब निर्यातक बनने की राह चलने की तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए रेलवे ने घरेलू निजी कंपनियों को हाई स्पीड रेल पहिया बनाने का न्योता दिया है। कंपनियों को विशेष प्रोत्साहन देने के लिए रेलवे उनमें से, उनमें कम से कम अस्सी हजार रेल पहिए खरीदने की गारंटी देगा। कंपनियां जो अतिरिक्त उत्पादन करेंगी उसका निर्यात किया जा सकता है। वैश्विक बाजार में हाई स्पीड रेल पहियों की जबरदस्त मांग है। यह जानकारी केंद्रीय रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव ने दी है। इसके लिए आयोजित प्रेस वार्ता में वैष्णव ने कहा कि आत्मनिर्भरता की दिशा में यह महत्वपूर्ण कदम है। वैष्णव ने बताया कि निजी कंपनियों को हाई स्पीड रेल पहिया बनाने के आमंत्रण के लिए टेंडर कर दिया गया है। H sorry L H B coach पांच हजार और नौ सौ हॉर्स पावर के रेल इंजनों के साथ वंदे भारत जैसी हाई स्पीड ट्रेनों के लिए फोर्ज तकनीक से तैयार पहिए की जरूरत है।
राजनाथ सिंह ने जापान के नौसैनिक बेस और युद्धपोत का दौरा किया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने योकोसुका स्थित नौसैनिक बेस और युद्धपोत का दौरा किया है। इस बीच रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और विदेश मंत्री एस जयशंकर ने एक दिन पूर्व हुई भारत और जापान के बीच टू प्लस टू वार्ता के निष्कर्ष पर जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा का आह्वान किया है। राजनाथ सिंह शुक्रवार को Japan maritime self defence force base पर पहुंचे और वहां उन्होंने उसकी पेट्रोलिंग और निगरानी की खूबियों को देखा। सुप्रीम सॉरी समुद्र से घिरे जापान की सुरक्षा का यह अहम पहलू है। रक्षा मंत्रालय ने ट्वीट करके बताया कि रक्षा मंत्री ने योकोसुका स्थित मोगामी श्रेणी के युद्धपोत जे एस कुमानो का भी दौरा किया। मंत्रालय ने इसकी तस्वीरें भी साझा की हैं। इधर जयशंकर ने शुक्रवार को प्रधानमंत्री किशिदा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विचारों के फलीभूत होने का भरोसा जताया है। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि पीएम किशिदा का आह्वान करने करके वह बेहद उत्साहित हैं और इस मौके पर भारत और जापान की नीतियों और हितों के बीच संयोग से महत्व को समझते हैं। नेक्स्ट न्यूज है, देश को टीबी मुक्त बनाने के लिए सामूहिक प्रयास जरूरी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शुक्रवार को देश को 2025 तक टीबी यानी कि क्षय रोग मुक्त बनाने के लिए लोगों से युद्ध स्तर पर सामूहिक रूप से कार्य करने का अनुरोध किया है। राष्ट्रपति ने वर्चुअल तरीके से प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान और नौ छह मित्र पहल की शुरुआत की है। नी नी छह टू पॉइंट जीरो पोर्टल के जरिए टीबी के मरीजों को सामुदायिक समर्थन मुहैया कराने की सरकार की पहल की सराहना करते हुए राष्ट्रपति ने लोगों से इस योजना को जन आंदोलन बनाने की भी अपील की है। इस पोर्टल की मदद से कोई भी व्यक्ति, निर्वाचित प्रतिनिधि या संस्था टीबी के मरीज को गोद लेकर उनकी देखभाल कर सकते हैं। राष्ट्रपति ने कहा, जब लोगों के हित में कोई कल्याणकारी योजना बनाई जाती है तो उसके सफल होने की संभावना कई गुना बढ़ जाती है। उन्होंने कहा कि सभी संक्रामक संक्रामक बीमारियों से में से टीबी के चलते सबसे ज्यादा मौतें होती हैं। उन्होंने कहा कि भारत में दुनिया की 20% से भी कम आबादी है, जबकि दुनिया के कुल 25% टीबी मरीज हैं। यह बहुत गंभीर चिंता का विषय है। उन्होंने निर्वाचित प्रतिनिधियों, कॉरपोरेट, गैर सरकारी संगठनों और व्यक्तियों को टीबी के मरीजों की सहायता के लिए आगे आने के लिए प्रोत्साहित किया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने इस मौके पर कहा है कि प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान प्रधानमंत्री की नागरिक केंद्रीय नीतियों का विस्तार है। उन्होंने कहा कि नी छह पोर्टल पर कुल 13.5 लाख टीबी के मरीज पंजीकृत हैं। इनमें से 8.9 लाख ने गोद लेने के लिए अपनी सहमति दे दी है। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं।
बिजनेस पेज में पहली न्यूज है कि त्योहारी खरीदारी पर ग्राहकों को राहत देने की तैयारी। कंज्यूमर ड्यूरेबल गुड्स से लेकर गारमेंट्स कंपनियां त्योहारी सीजन में उत्पादों की कीमतों में बढ़ोतरी नहीं करने जा रही हैं। पिछले तीन चार माह में औद्योगिक जींसों के दाम में गिरावट होने से कंपनियां ग्राहकों को छूट देने की तैयारी कर रही हैं। कंज्यूमर ड्यूरेबल कंपनियां त्योहारी सीजन में पिछले साल के मुकाबले बिक्री में बीस प्रतिशत तक बढ़ोतरी की उम्मीद कर रही हैं। इस कई फोन कंपनियां भी ग्राहकों के लिए विभिन्न प्रकार की वित्तीय पेशकश लाने जा रही है। त्योहारी सीजन में TV, fridge, AC, washing machine, mobile phone और गारमेंट्स जैसे आइटम की काफी खरीदारी होती है। गारमेंट्स कंपनियों को सीजन में तीस प्रतिशत तक अधिक बिक्री की उम्मीद है। त्योहारी सीजन नवरात्र में शुरू होकर दीपावली तक चलता है। नेक्स्ट न्यूज है कि टूटे चावल के निर्यात पर रोक। चालू खरीफ सीजन में चावल उत्पादन में भारी कमी आने और घरेलू मांग में इजाफा होने से सरकार ने चालू निर्यात चावल निर्यात को प्रतिबंधित कर दिया है। गैर बासमती चावल निर्यात पर जहां बीस प्रतिशत तक का निर्यात शुल्क लगा दिया गया है, तो वहीं ब्रोकन चावल यानी चावल के टुकड़े के निर्यात को पूरी तरह से रोक दिया गया है। केंद्रीय खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने बताया कि घरेलू खाद्य सुरक्षा को देखते हुए यह कदम उठाया गया है। खाद्य सचिव ने बताया कि घरेलू आपूर्ति सुनिश्चित रखना सरकार की पहल, पहली प्राथमिकता है। ब्रोकन चावल की मांग पशुचारा और एथेनॉल उत्पादन में है। खाद्य सचिव ने कहा कि घरेलू पैदावार में कमी के अनुमान के बावजूद भारत में चावल का पर्याप्त स्टॉक मौजूद है। नेक्स्ट न्यूज है कि प्ले स्टोर से सिर्फ वैध लोन ऐप ही हो सकेंगे डाउनलोड। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अवैध लोन ऐप के जरिए हो रहे फर्जीवाड़े को गंभीरता से लेते हुए इस पर लगाम कसने को लेकर कई निर्देश जारी किए हैं। वित्त मंत्री ने आरबीआई से वैध लोन ऐप की सूची जारी करने को कहा है। वहीं इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय से इस बात को सुनिश्चित करने को कहा गया है कि आरबीआई की तरफ से जारी सिर्फ वैध लोन ऐप ही ऐप स्टोर से डाउनलोड किया जा सके। अवैध लोन ऐप के मनी लॉन्ड्रिंग, टैक्स चोरी और शेल कंपनियों से संबंधों को की जांच का भी निर्देश दिया गया है। इंटरनेशनल पेज पर आते हैं। चलिए, एलिजाबेथ के निधन पर देश में ग्यारह को रहेगा राष्ट्रीय शोक। भारत सरकार ने महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के सम्मान में एक दिन के राष्ट्रीय शोक की घोषणा की है। रविवार को पूरे भारत में राष्ट्रीय ध्वज आधा झुका रहेगा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महारानी के निधन पर शोक व्यक्त किया है। तिब्बती आध्यात्मिक नेता दलाई लामा ने महारानी के निधन पर शोक जताया है। ब्रिटेन में भारत की पूर्व उच्चायुक्त रुचि घनश्याम ने महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के निधन पर दुख जताते हुए कहा कि महारानी जमीन से जुड़ी, सरल और विनम्र थी।
चलिए, तो ये आज का यानी 10 सितंबर 2022 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।